Hello and welcome back to our channel आज मैं लेके आए हूँ एक और mobile order आपके लिए जो कि इंटरेट में काफी train कर रहा था तो मैंने भी मंगा लिया है ये है सोरीलक्स का सिलिकॉन सकर ये स्कूरूलेस डिजाइन के साथ आता है में 360 rotation provided है तो जो flexible clip है उसमें आप साथे दीन इन से लेके 6 इंस आप mobile लगा सकते है तो किसी भी surface ऊड़ हो या metal हो या फिर dashboard के किसी भी part पर आप आराम से stick कर सकते है तो इसे single-handedly use किया जा सकता है तो अभी हम लोग इसका unboxing करने वाले है और company के claim एक-एक features को detail में हम चेक करने वाले है तो वीडियो को बीना script किये अग तक जलूर देखे प्रोड़क्ट काफी premium देख रहा है इस part से यह जो clip है यह काफी बढ़िया है और यह काफी इसमें strength देख रहा है पीछे के दरब से देखेंगे तो जैसा normal रहता है सबका वैसा ही है और यह tight करने के लिए जो इसका neck है वो भी stable लग रहा है तो हम लोग इसमें एक phone लगा के देख लेता है जनरल तो phone stable देख रहा है अभी देखना यह होगा कि जब हम लोग इसको यहां से suction कर देंगे तो यह phone को कितना hold कर पाएगा और इसमें तब vibration होता है कि नहीं कुशन के बाद करने हैं तो कुशन का quality काफे बढ़िया है कुशन बढ़िया लग रहा है और अगर नीचे यह बात करें बाकी के portion की build quality की तो यह कुछ खास मुझे नहीं लग रहा यह normally लग रहा है और पीछे जो है इसमें इसे निकालने के बाद यहां पर जेल टाइप फिलिंग है यह जेल वाला है तो साइड इसको remove करने के बाद यह जेल का stress mark वहां पर रहे तो आप लोग इसको stand देखेंगे कार में रहता है कि नहीं सीशे के उपर अभी हम लोग इसको install करने वाले हैं तो इसको install करने में ज़्यादा कुछ नहीं है यहां से इसको उखाड़के चिपकाना है और इसका suction यहां है पहले suction को इसे clip पॉन कर लेना है उसके बाद इसको उखाड़के पुस कर देना है ऐसे तो stable लग रहा है अभी हम लोग देखेंगे कि यह single hand से use होता ही की नहीं इसका एक function है single handed use होता ही की नहीं तो इसको मैं देखता हूँ तो एक हाथ से यह लग जा रहे है और एक हाथ से नहीं थोड़े दिक्केस हो रही है और इसका देखी आप टेड़ा हो गया तो मुझे लगता है कि दो हाथ का use करना भी पड़ेगा क्योंकि यह clip जो है वो काफी मजबूत है तो एक हाथ से नहीं हो पा रहा है सेकेंड इसका हम लोग feature test करेंगे कि फोन लगाने के बाद यह 360 मूब कर रहा है कि नहीं तो सबसे पहले हम फोन लगा रहता है फोन के लिए दो हैंड लगाना पड़ेगा इस इंगल एंडल यूज नहीं हो रहा है तो 360 rotation हो जाता है इसमें आराम से 6.5 इंच का screen का phone लगा हुआ है अभी अमने उसमें देखते हैं कि इसमें 3.5 इंच का screen का phone असानी से hold होता है कि नहीं तो यह मेरे पास 3.5 इंच से थोड़ा बड़ा है लेकिन screen size होई है तो इसे भी बैतर hold कर रहा है और मुझे लगता है कि इसमें कोई खास vibration होगा इसे ही लग रहा है मुझे अभी अभी मैंने इसे लगा दिया है इस्टॉल कर दिया है तो इससे ही record कर रहा हूँ तो आप देखिए कि इससे काफी बढ़िया आ रहा है view और अभी तो गाड़ी खड़ी है इसलिए stable है लेकिन एक problem लग रहा है इससे एक visibility का जो angle है वो abstract हो रहा है मैं आपको एक बड़ वीडियो में दिखाता हो अभी आप देख पार होंगे कि मेरे angle से सामने तो सब कुछ clear दिख रहा है लेकिन जब मैं इस तरफ देख रहा हूँ तो इस तरफ आप देखो इस तरफ उतना clarity नहीं है अजिस्टेड है तो वैसको फ्रॉसर टिल्ट कर देता हूँ सीधा कर देता हूँ तो सीधा करने से ये view आ रहा है व्यू तो ठीक है लेकिन अभी हम लोग गाड़ी चला के देखेंगे कि front camera और rear camera में कितना vibration आता है phone को चलाने में और phone ये holder उसमें कोई changes होते है कि नहीं तो आभी तो रास्ता Q है जिए रास्ता खराब होगा ये breaker होगा तो मेरे लोग ये चेक करेंगे आइक ब्रेकर आने वाला है तो प्रेकर में चेक करते हैं कि कितना vibration होता है कोई खास vibration थो मुझे नहीं आया है कि पर्ण केमरा में सूट हो रहा है तो फ्रॉंट केमरा में भी आप देखिए जदा प्रबरेशन नहीं है यानि कि प्रबरेशन जितना कम होगा उतना जदा इसका नेक के बैंड में नेका ढीला होने का खतरक कम होगा ज़े तरस्टेबल लग रहा है विजबिलीटी का इक इस मोबाइल होडर लिया था तो मेगनेटिक का अपने वीडियो अगर नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं आई वोटर में लेक दे दूँगा है और इसमें थोड़ा वैबरेशन तो होगा इतना थो अब पून में और पूरी गारी वैबरेट हो लिए है लेकिस्टैबलिटी से अच्छी है तो तो मेरे शसाब से तो स्टैबलिटी टेस्ट में ये पास है तो अभी मैं इस्लिभ मूब करके किसी भी टाइप का कोई भी मार्क ग्लास पे नहीं है अभी हम लोग इसको डैजबोर्ट पे चिपका के देखेगे कि डैजबोर्ट पे ये कितना स्टेबल रहता है अभी डैसबोर्ट पर माउंट करने के बाद हम देख लेता है कि डैसबोर्ट पर यह स्लिप होता है या कि नहीं डैसबोर्ट पर इसकी स्टेबिलिटी कैसी है उसको भी टेस्ट कर लेता है तो अभी डैसबोर्ट में माउंटेड है अभी आप देख सकते हैं स्टेबल कितना ह यहां भी काफिस टेबल है फिर भी मैं आपको एक बड़ दिखा देता हूं completely अभी अब लग बात कर लगते हैं इसके जो features थे उसके trial में कौन कोन सा feature असाही से काम किया और कौन को सा feature ठीक से काम नहीं किया तो पहली में बात कर लो इसमें लिखा है single-handedly use तो यह single-handedly use नहीं हो पा रहा है इसको दो हाथ से ही लगाना पड़ रहा है second 360 rotation वो ठीक से काम कर रहा है third point यह है कि आप इसको किसी भी phone को use कर सकते हैं 3.5 से लेके 6 inch तक तो यह इसमें पास है fourth screwless design है हाँ बिलकुल इसमें कोई भी screw का use नहीं हुआ है इसले stability की काफी बढ़िया है fifth point इसका जो suction है वो कहीं भी लग जा रहा है गाड़ी पे तो हाँ बिलकुल यह glass पे भी लग जा रहा है navigation करना है तो उसके लिए एकदम ही perfect है आप use कर सकते हैं लेकिन अगर आपका purpose video बनाना है तो आपको इसे mount करना पड़ेगा glass पे आप इसे dashboard पे bounce नहीं कर सकते माउट एकदम ही नहीं कर सकते क्योंकि आपने देखा कितना ज़दा vibration था उसमें लेकिन ग्लास में vibration बहुत ही कम है तो आप वहाँ पे use कर पाएंगे बात कर लते हैं इस product के price के बारे में इसे मैंने Amazon से लिया है 379 रुपीज में अगर आप चाहो तो link description में है आप वहाँ से check कर सकते हैं तो ये था मेरा point of view इस product के बारे में वीडियो के आपको helpful लगा हो तो प्लीज वीडियो को like करिए चैनल को subscribe करिए मिलते हैं next वीडियो में